टॉपिक है हमारे पास simple problem on stress and strain. एक छोटा सा न्यूमेरिकल, बेसिक न्यूमेरिकल करेंगे स्ट्रेस और स्ट्रेन के ऊपर, जिसमें कि हमारे पास एक प्रिज्मेटिक बार है, एक प्रिज्मेटिक बार है विद रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन जिसका है 25 इंटू फोर्टी फाइव एम एम। ये इसका क्रॉस सेक्शन है 25 into forty, forty five M M, ये 25 into forty five M M cross sectional area है इसका, और इसकी लेंथ है 3.5 मीटर। और इसको हम, इसके ऊपर हम टेंसाइल लोड लगाएँगे, जो लोड होगा हमारे पास 80 किलो न्यूटन का, टेंसाइल लोड होगा 80 किलो न्यूटन का। तो यहाँ पे हमारे पास इसमें अब एलोंगेशन कितनी होती है, इस वजह से 80 किलो न्यूटन जब इसके ऊपर लगेगा टेंसाइल लोड तो इसमें एलोंगेशन होगी, ये इसकी लेंथ ज़्यादा हो जाएगी, 3.5 मीटर था तो ये 2 एम एम और बढ़ जाएगा। मान लीजिए इतना 2 एम एम और बढ़ गया, ये, ये पोर्शन इसका एलोंगेटेड पोर्शन है जिसकी लेंथ है 2 एम एम। तो इसके ऊपर हमने क्या करना है, स्ट्रेस कैलकुलेट करना है और स्ट्रेन कैलकुलेट करना है। स्ट्रेस कितना होगा, स्ट्रेन कितना होगा इसके ऊपर। तो सबसे पहले हमारे पास गिवन क्या क्या है, एक्सियल पुल गिवन है, एक्सियल पुल हमारे पास 80 किलो न्यूटन का है। उसके बाद क्रॉस सेक्शनल एरिया हमारे पास area, cross sectional area 25 into forty five M M है, जिसका एरिया टोटल मिला के बन जाता है, कैलकुलेट करेंगे अगर one one two five millimetre square. Length of the bar हमारे पास जिसको डिनोट करेंगे एल के साथ 3.5 मीटर है, तो मिलीमीटर्स में कन्वर्ट करके 3500 मिलीमीटर आ जाएगा। इलोंगेशन कितना आएगा बार में, वो क्वेश्चन में गिवन है, डेल्टा एल इलोंगेशन है जो कि 2 एम एम है। इसके बाद स्ट्रेस कैलकुलेट करने के लिए हमें जैसे कि पता है कि स्ट्रेस कैसे कैलकुलेट करते हैं, सबसे पहले लोड हमारे पास जो गिवन होता है उसको डिवाइड करते हैं एरिया के साथ, वो लोड कितने एरिया पे लगेगा तो हमारे पास वो स्ट्रेस बन जाता है। तो यहाँ पे हमारे पास स्ट्रेस बन गया है, अ, 80 किलो न्यूटन, 80 किलो न्यूटन, किलो को 1000 आ जाएगा, तो मल्टीप्लाई करके 80 मल्टीप्लाई 1000 डिवाइड बाई 1125 कैलकुलेट करेंगे 71.11 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर। ऊपर वाला जितना भी है ये, ये न्यूटन्स में और ये आपके पास मिलीमीटर स्क्वायर में, तो इसका यूनिट न्यूटन मिलीमीटर स्क्वायर।
इसके बाद देखेंगे हम Strain कितना आएगा इसमें। तो Strain को डिनोट ई के ई के साथ करते हैं और यहाँ पे change in dimension to the original dimension हमारे पास Strain होता है। चेंज इन डायमेंशन हमारे पास टू एम एम का है, ये चेंज इन डायमेंशन जो हमारे पास after the application of load हमारे पास इसमें कितना इलोंगेशन आया है वो टू एम एम है। Two M M divide by original length कितना था इसका? Three point five metre means thirty five hundred millimetres. उसको कैलकुलेशन जब करेंगे, डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा five point seven one into ten raised power minus four. तो इसको आगे फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो zero point zero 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 five seven इसका आ जाएगा आंसर। और क्योंकि ये टेंसाइल लोड लग रहा है तो टेंसाइल लोड में हमारे पास साइन कन्वेंशंस Strain के लिए पॉजिटिव रहता है। तो अगर इन केस अगर हमारे पास अगर यहाँ पे नेगेटिव कंप्रेसिव फोर्सेस लगते, कंप्रेसिव लोड लगता और सेम टू एम एम के साथ अगर ये लेंथ इसकी डिक्रीज़ हो जाती तो हम इसको ऐसे ही डिवाइड कर देते तो हमारे पास इसके साथ माइनस में लग जाता, यहाँ पे साइन कन्वेंशन इसका माइनस आ जाता, बाकी सेम वैसे ही रहता। ओरिजिनल डायमेंशन इसकी यही थी, चेंज इन डायमेंशन इसकी टू एम एम है, तो डिवाइड करके ये माइनस में इसमें माइनस में आ जाता है ये माइनस वैल्यू में। तो इसी तरह से एक सिंपल प्रॉब्लम हमारे पास स्ट्रेस और Strain के ऊपर थी, जो कि बहुत ही बेसिक सी प्रॉब्लम है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है ये, इसको सॉल्व करना आना चाहिए। तो I hope stress और Strain का आपको कंसेप्ट भी समझ आ गया होगा और साथ में Numerical का इंट्रोडक्शन भी आ गया होगा। Thank you.